हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आज हम आपके साथ एक बहुत ही सुंदर गले का डिज़ाइन लेकर आए हैं। आप देख सकते हैं ये गले का डिज़ाइन बहुत ज़्यादा सुंदर बना है। इसे बनाने का जो सबसे आसान तरीका है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो यहाँ पे हमने जो शर्ट की कटिंग करनी है वो पहले आप ध्यान से देख लीजिए। यहाँ पे मैंने जो पीछे वाला पल्ला है एक इंच बड़ा कट किया है। इससे जो हमारा गला है पीछे की तरफ बिल्कुल नहीं जाता है, इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। मैंने पीछे वाला पल्ला एक इंच बड़ा कट किया है और जो फ्रंट वाला पीस ये हमारा है। तो यहाँ पे आपने फ्रंट वाले पीस में जो काट है सेम नॉर्मल डालनी है और यहाँ पे जो तीरा है वो हम एक इंच ज़्यादा रखेंगे। जैसे कि अगर आप छः इंच तीरा रखना चाहते हो तो यहाँ पे हम सात इंच तीरा रख रहे हैं। अगर आप सात इंच रखते हो नॉर्मल में तो आठ इंच रखेंगे, क्योंकि collar Wala gala बन रहा है तो यहाँ पे तीरा हमारा एक इंच ज़्यादा लगेगा। तो मैंने यहाँ पे सात इंच तीरे की कटिंग कर ली है। और कई लोगों के क्वेश्चन होते हैं कि यहाँ पे आर्म होल बड़ा छोटा हो जाता है अगर आप बड़ा कट करते हो पिछला पल्ला एक इंच, तो ये कोई ऐसा इशू नहीं होगा। आपको मैं ध्यान से दिखाऊंगी, सारी वीडियो आप ध्यान से देखिएगा। तो अभी हमने फ्रंट वाले पल्ले में गला कट करना है, तो इसको देखिए पहले ध्यान से। तो यहाँ पे हमने इसको जो निशान लगाना है, मार्किंग लगानी है, गले की चौड़ाई तीन इंच लगाएंगे और गला डीप हम तकरीबन साढ़े तीन इंच लगाएंगे। ये नॉर्मल नाप है, अगर कोई मोटी लेडी है तो उसका गला चार इंच डीप लगाया जाएगा। तो यहाँ पे इसको हल्की सी गुलाई देनी है, यू शेप नहीं देना है, हल्की सी गुलाई दे के इसको कट कर लेना है। ये जो दूसरे वाला निशान मैंने लगा के दिखाया वैसा नहीं कट करना है, इसको हमने कट कर लिया है। अब ये देखिए मेरी लाइनिंग वाला है, इसके लिए मैं इसको एक बार स्टिच कर लेती हूँ ताकि लाइनिंग हमारी हिले ना। अगर आपका नॉर्मल है बिना लाइनिंग के तो कोई इश्यू नहीं है। इसको हमने इस तरह कट करके रख लिया है। अभी बैक वाले पल्ले पे भी कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए ये हमारा बैक वाला पल्ला है, इसके ऊपर हम डालेंगे तीन इंच चौड़ाई गले की और यहाँ पे एक इंच डीप करेंगे। एक इंच हमने बड़ा लिया था इसीलिए हमने एक इंच यहाँ पे इसको डीप कट करना है। ये हमारा पीछे की तरफ बिल्कुल भी हमारा खिंचाव नहीं देगा, ये गला आपने कट करना है। तो इसको भी हमने काट लिया है। अब हम एक बुकरम लेते हैं, उसको इस तरह फोल्ड कर लेते हैं। इसकी जो चौड़ाई है तकरीबन हमने ढाई इंच रखी है, ढाई इंच चौड़ाई में रख लिया है। लंबाई में हम आपको बताएंगे कितना रखना है। इस तरह थोड़ा सा तिरछा काट लेते हैं। यहाँ पे आपने गले की जो लंबाई है साढ़े तीन तो वहाँ रखी थी और यहाँ पे साढ़े सात इंच टोटल लंबाई रख रहे हैं। साढ़े तीन इंच हम ऊपर की तरफ छोड़ देंगे और साढ़े सात हमने रखना है। साढ़े सात इंच के ऊपर एक निशान लगा लेंगे। अगर आप आठ रखना चाहते हैं तो आठ पे लगा लीजिए। इस तरह हमने निशान लगा लिया है। अब ये हमारी बुकरम डबल में है और बंद वाली साइड हम एक इंच का निशान लगाएंगे। इस तरह एक इंच का निशान लगाकर इसको तिरछा ऐसे नीचे की तरफ मिला देंगे। इसको हमने we cut करना है। इस तरह हम नीचे की तरफ इसको मिला देते हैं और मिलाने के बाद अब हम इसकी साइड में एक इंच बुकरम लेते हुए इसकी कटिंग कर लेते हैं। इसको पहले बीच में से निकाल देते हैं, इसकी कटिंग कर लेते हैं। यहाँ पे गले की लंबाई आप अपनी मर्जी से कम ज़्यादा कर सकते हो, उसका कोई इशू नहीं होगा। इसको हम ऐसे कट कर लेंगे। तो ये देखिए ये हमारी कटिंग हो गई है। अब हम इसे एक कपड़े के ऊपर जोड़ लेते हैं।
कपड़े के ऊपर इस तरह आपने रख के इसको जोड़ लेना है और साइडों से इसे फोल्ड कर लेना है इस तरह, और फोल्ड करने के बाद इसका हाफ कर लेना है। इस तरह हाफ का निशान आप बना लीजिए इसके ऊपर और अब हम इसे शर्ट पे बनाएंगे। तो ये हमारी मेन शर्ट का फ्रंट पीस है। तो फ्रंट पीस पे हमने इसको ऐसे रखना है और पहले ऊपर की तरफ से स्टिच कर देना है। ये देखिए जो हमने गोलाई दी थी, थोड़ा सा तिरछा किया था इसको, वो इसीलिए किया था क्योंकि हमारे गले में गोलाई है तो ये अच्छी तरह सेट हो जाएगा। अब हम साइडों से इसको सिल लेते हैं दोनों साइड से और इसके अंदर का कपड़ा निकाल देंगे काट के। तो लीजिए ये हमारी सिलाई हो गई है। अब हम इसको कटिंग कर लेते हैं बीच में से और जो कॉर्नर है वो आप अच्छी तरह फिनिशिंग कर लें, थोड़ा सा कॉर्नर को कट कर लें और सिलाई ना कटे इस चीज़ का ध्यान रखना है। इसे अब हम फोल्ड कर लेते हैं। फोल्ड करके आप इसे तुरपाई कर दीजिए। अभी हम रफ के लिए एक सिलाई लगा देंगे इसके ऊपर, उसके बाद हम इसको तुरपाई करेंगे एंड में। तो इसे हमने इस तरह फोल्ड कर लिया है। अब हम इसको बैक वाले पल्ले से जोड़ लेंगे इसके तीरे को। इस तरह हमने इसको रखना है और बैक वाले पल्ले को इस तरह तीरे जोड़ते हुए अटैच कर लेना है। तीरे जोड़ने के बाद हमने इसके साइडों में एक पट्टी लगानी है। तो उसके लिए हम यहाँ पे और एक पट्टी कट कर लेते हैं। ये मेरा लाइनिंग वाला कपड़ा है, मैं इसकी बारीक पट्टी लगा रही हूँ। डेढ़ इंच चौड़ी मैंने इस तरह पट्टी कट कर ली है और इसको इस तरह जोड़ लगा लेंगे और ये पट्टी हमारी रेडी है। अब हमने इसको सिलना शुरू करना है। पट्टी हम ऊपर रखेंगे उल्टी तरफ, शर्ट सीधी है हमारी इस तरह, मतलब सीधी साइड से सिलना शुरू करना है। पट्टी हमने उल्टी रखी है। अब हम एक एक पैर का मार्जिन लेते हुए पट्टी को आप बिल्कुल भी खींचना नहीं है, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। अगर आप पट्टी को खींच दोगे तो यहाँ पे झोल आ जाएगा। आपने नीचे वाले कपड़े को हल्का सा स्ट्रेच करके रखना है और पट्टी को आपने बिल्कुल लूज रखना है और इस सिलाई को आपने लगा लेना है। जब हम खींचते हैं तो ये पाइपिंग निकलती है, अगर हम नहीं खींचते हैं तो ये अंदर की तरफ फोल्ड होती है, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। तो लीजिए हमने इसको कट कर लिया है यहाँ पे सिल के। अब हम इसके अंदर से छोटे छोटे कट्स लगा लेंगे, नोचिस लगा लेंगे, क्योंकि गोलाई है गले में तो कट्स तो हमें लगाने ही पड़ेंगे। पूरे गले में हम पहले कट्स लगा लेते हैं। अब हमने कट लगा लिए हैं। अब हम इस पट्टी को इस तरह फोल्ड करेंगे। थोड़ा सा मार्जिन देते हुए पट्टी को आपने इस तरह एक्स्ट्रा को सारा अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है। अब लीजिए फोल्ड करने के बाद हमने जो ये एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको कट करना है। ये हमने बिल्कुल नहीं रखना है क्योंकि इसको हम फोल्ड करेंगे तो फिनिशिंग होनी चाहिए। अब हमने पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करके एक सिलाई लगा देनी है। इसको हम बाद में तुरपाई कर देंगे, अभी के लिए हम इसको सिलाई लगा देते हैं। रफ सिलाई मैंने मोटे बखिए से इसको लगाया है और साइडें हम अच्छी तरह इसको फिनिश कर देंगे।
अब लीजिए, ये गला हमारा बनकर तैयार हो गया है। अब हमने ऊपर का कॉलर बनाना है। तो कॉलर बनाने के लिए अब हम सबसे पहले बुकरम लेंगे, लेकिन बुकरम लेने से पहले हम इसको नाप लेंगे। इसकी जो गोलाई है उसको आपने इस तरह इजीली नाप लेना है, खिंचाव बिल्कुल नहीं देना है। ऐसे ही ढीले हाथों से इसको नाप लेते हैं। तो लीजिए, इसे मैंने इस तरह नाप लिया है। ये हमारा बीस इंच आया है। ये राउंड कॉलर हमारा बीस इंच का बनेगा। तो इसको कटिंग कैसे करना है वो आप देखिए। कॉलर की सारी बात होती है, कॉलर अगर सही बनेगा तो आपका गला बहुत अच्छा बन जाएगा। इस तरह मैंने बुकरम को फोल्ड कर लिया है। तो ये डबल में नाइन इंच है, टोटल अठारह इंच लंबाई में है और चौड़ाई इसकी पाँच इंच है। तो इसको मैंने फोल्ड करके सिलाई लगाई है ताकि ये हिले ना बिल्कुल भी। अब मैं आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पे आप आधा इंच का एक निशान बना लीजिए ऊपर की साइड, और यहाँ पे जितना आपने पीछे वाला गला लगाया है, जैसे कि हमने तीन इंच गला लगाया है पीछे वाला, तो उसका तीन इंच का एक निशान लगा लेते हैं। अब हमने तीन इंच के बाद यहाँ से गोलाई देनी शुरू करनी है। इस तरह हम इसको हल्की सी गोलाई देते हुए नीचे मिला देंगे। ऐसे हमने सात इंच पे तकरीबन, जैसे हमारा गला टोटल जो है साढ़े छः बनेगा, तो साढ़े छः के करीब हम इसको इस तरह गोलाई दे देंगे। जैसे भी आपने गले की चौड़ाई रखी है, जगह अगर चार इंच रखी है तो आठ इंच रखिएगा, अगर आपने साढ़े तीन रखी है तो सात इंच रखिएगा। मैंने छः रखा है, लेकिन मैंने आधा इंच एक्स्ट्रा ले लिया है। अब हम इसको हल्का सा गोलाई में मिलाते हुए ऐसे आ रहे हैं। देखिए इस तरह आपने गोलाई में मिलाते हुए आना है। और जहाँ पे दस इंच का निशान आ गया, जैसे कि बीस इंच गला बनना था, दस इंच का निशान आ गया, वहाँ पे मार्किंग कर लेनी है और यहाँ पे एक इंच की एक पट्टी ड्रॉ कर लेते हैं अंदर की तरफ। अभी आपने कॉलर बहुत ध्यान से देखना है। गले की चौड़ाई मैंने तीन इंच लगाई है, टोटल जो चौड़ाई है साढ़े छः लगाई है और उसको मैंने हल्का सा गुलाई दे दी थी। गुलाई देने के बाद इसको राउंड में जब नापा मैंने तो ये हमारा साढ़े जैसे बीस इंच निकला है, तो दस इंच हमने एक साइड से लगाया तो राउंड में है, तो अब हम इसको खोलेंगे तो ये बीस इंच हो जाएगा। अब हम इसको हल्की सी यहाँ पे गोलाई दे देते हैं इस तरह और इसकी कर लेते हैं कटिंग। ये हमारा परफेक्ट राउंड कॉलर बनेगा। आप इसे इस तरह कट कर लीजिए जैसे जैसे आपने इसको मार्किंग किया है। तो इस तरह मैं काट लेती हूँ पहले। लीजिए कटिंग इसकी हो गई है। यहाँ पे जो सिलाई लगाई थी वो खोल लेते हैं। कॉलर हमारा इस तरह कपड़े के ऊपर रख के हमने चिपका लिया है। कपड़े के ऊपर रख के अगर आपकी पेस्टिंग वाली है तो सिलाई प्रेस कर लीजिए, नहीं तो एक सिलाई लगा लीजिए। इस तरह आपने आधा इंच कपड़ा छोड़ते हुए कटिंग कर देनी है इसको नीचे से। तो ये इस तरह ये कॉलर हमारा जुड़ गया है। अब उसी के साथ का एक कपड़ा और लेते हैं, इसको हम इस तरह उल्टा रखेंगे, लेकिन सबसे पहले इसको फोल्ड कर लेंगे। इस तरह साइड से पहले हमने इसको फोल्ड कर लेना है और इसको इसके ऊपर रखते हुए हमने कॉलर को बनाना है। तो ये जो सिलाई है ये फिनिशिंग वाली लगेगी, इसको आपने बाद में खोलना नहीं है, इसको आप पक्का लगा दीजिए। लीजिए ये हमने सिलाई लगा दी है। अब दूसरे कपड़े के ऊपर हम इसको रखेंगे इस तरह। रखने के बाद हम इसके बिल्कुल गुलाई में सिलाई लगाएंगे। एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देते हैं और इस तरह हम यहाँ पे इसकी गुलाई में सिलाई लगाएंगे। अब जो सिलाई लगनी है वो बुकरम के ऊपर बिल्कुल नहीं लगनी है, बुकरम के बिल्कुल साथ साथ लगाएंगे। तो लीजिए ये सिलाई हमारी लग चुकी है। अब हमने इसको बीच में से कट कर देना है। साइडें अभी नहीं काटेंगे, साइडों को बाद में कट करेंगे। इस तरह बीच में से कपड़े कट करके इसको हमने छोटे छोटे कट्स लगाने हैं। छोटे छोटे कट्स लगाने के बाद इसको हमने अंदर की तरफ फोल्ड करना है। तो लीजिए इस तरह फोल्ड करते हुए एक बार प्रेस करनी है तो कर लीजिए, नहीं तो इसके ऊपर एक किनारे पे सिलाई लगाइए। ये जो किनारे की सिलाई है इससे आपका कॉलर बिल्कुल अच्छी तरह सेट हो जाएगा। बहुत सारे लोगों की ये प्रॉब्लम होती है कि जो कॉलर है वो उठता रहता है, तो इसी वजह से उठता है कि आप सीधा कॉलर बना देते हो और ये आप गोलाई नहीं देते हो। तो सीधे कॉलर में अगर आप स्टिच करते हो तो हमेशा उठेगा ही। अब हमने इसके किनारे किनारे पे एक सिलाई लगा लेनी है और अब हमने इसको कर देना है कटिंग। अभी आप सोच रहे होंगे कि ये कपड़ा आपने काट दिया है लेकिन नीचे से फिनिशिंग कैसे रहेगी, क्योंकि एक कपड़ा तो खुला ही रह गया। तो उसका भी एक तरीका है, वो आपको बताएंगे। तो यहाँ पे हमने एक और एक पट्टी और लेनी है और एक पट्टी के ऊपर इस तरह उल्टी साइड से हम कॉलर रखेंगे। जो भी सीधी साइड आप रखना चाहते हैं कॉलर को रखिए, उल्टी साइड से कॉलर को आपने ऊपर की तरफ रखना है और इस तरह हम और ये पट्टी को इसके साथ जोड़ लेंगे। और ये पट्टी को आप बिल्कुल भी खींचेंगे नहीं, इस चीज़ का ध्यान रखिए, क्योंकि हमने इसको फोल्ड करना है। ये हमने सिलाई लगा दी है। अब हम इसको वैसे ही जैसे हमने गले में लगाया था अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए एक सिलाई लगाएंगे। प्रोसेस सेम वही वाला है, उसको हमने गोलाई में अंदर की तरफ फोल्ड किया था, इसको हम कॉलर के अंदर की तरफ फोल्ड कर रहे हैं। तो लीजिए ये सिलाई हमारी इस तरह लग जाएगी। अब हमने जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी कर देनी है कटिंग। और ये पट्टी है जो ये ओरेब होनी चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो लीजिए इसकी कटिंग कर दी है। अब हम सुई में धागा डाल लेते हैं। धागा डाल के इसको कपड़े को अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए हम तुरपाई कर देंगे पहले। लीजिए तुरपाई हमने इसको कर दी है कॉलर को। अब हम इसको, इसको रख के आपको दिखाते हैं। ये इस तरह हमारे गले में आएगा। इसके ऊपर कैसे अटैच करना है वो आपको दिखाएंगे। ये देखिए ये गला बिल्कुल सेट है। अब हमने इसको ऐसे रखना है और कॉलर को इस तरह रखना है और ऐसे ये जुड़ जाएगा इसके साथ। जब आप देखिएगा इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी। अब हमने एक मोती लेना है और फोर लेयर का धागा एक सुई में डाल लिया है। मोती को इसके अटैच करेंगे। ये जो कॉलर अटैच होना है शर्ट के साथ मोती के साथ ही अटैच करना है, क्योंकि हमने दोनों साइड से फिनिशिंग पट्टी लगा दी है। अब हम इसको इस तरह टांका दो से तीन बार लगा देंगे। दो से तीन बार टांका जब लगेगा ये पक्का हो जाएगा। और धागे को आपने बार बार ब्रेक नहीं करना है, धागा आपका अंदर की तरफ ऐसे ही निकल जाएगा। तो लीजिए ये धागा हमने आगे की तरफ निकाल लेना है। ऐसे निकाल के हम दूसरा मोती अटैच कर लेते हैं। और आपने सारे मोती एक साइड से नहीं लगाने हैं, ये भी ध्यान रखना है। आपने फिर मिडल का सेंटर का जैसे सेंटर करके मिडल से लगाना शुरू करना है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि मोती अगर आप एक साइड से लगाना शुरू कर दोगे तो कॉलर हमारा छोटा बड़ा हो सकता है। तो यहाँ पे हम सेंटर का निशान बना लेते हैं एक इस तरह, और शर्ट का जो सेंटर का निशान है वो भी आपने इस तरह बना लेना है। और इसको दोनों के सेंटर के निशान पे पहले एक मोती लगा देते हैं, फिर एक किनारे पे लगा देंगे। तो इस तरह बैलेंस करते हुए हम सारे मोतियों को अटैच कर लेंगे।
तो लीजिए, सारे मोती हमने इस तरह लगा दिए हैं और बहुत ही ज़्यादा सुंदर ये गला बना है। आपको देखते ही पसंद आ रहा होगा और मुझे तो बहुत ही मज़ेदार ये गला लगा है, पहनने में बहुत ज़्यादा परफेक्ट है। मैं आपको डमी पे एक बार पहना कर भी दिखाऊंगी। आपको ये गला कैसा लगा है हमें बताइएगा ज़रूर। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हमने बहुत सारे वीडियो अभी रिसेंटली डाले हैं, आप उन्हें भी देखिएगा, आपको बहुत सारे डिज़ाइन मिलेंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। और आप देखिए इसका लुक कितना बढ़िया आया है, गले में से कहीं भी उठ नहीं रहा है, बिल्कुल परफेक्ट जमा हुआ गला बना है। Thank you for watching this video.